माशालला मौसल में बड़ी तब्दीली आ गई, पैराची में ठंड होने लगी, कुईटा की हवा चली, चुकरी आप सब का आने का शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट आप लोगों से ये, कि जो सवाल जुमिरात के होते हैं, वो बरायकरम एमेल पे बेज़ दिया करें, वाटसेप ना बेज़ दिया करें, और अब हमारे पास इतने सवाल हैं, कि आपका सवाल फिर लाइन में लगेगा क्यों में, दो सकता है तीन चार अफ़ते के बाद मैं उस पे बात कर सकूँ, अगर भेज दीजेगा जबूरू, दूसरी रिक्वेस्ट ये, कि अगर आपको ये मालू करना है, कि सिल्वा का बोरायकरम, मेरे नंबर पे कॉल या वाटसेप ना करें, आपके पास लाहॉर का नंबर भी है, कराची क नंबर भी है, इसलाब आती है, प्लीज उनको कॉल करने, इतनी दवा समझाता हूँ, फिर कोई मसला होता है, मेरे लिए बड़ा मुश्किल है कि आपको जवाब देना, जहारे बहुत सारी चीजे करनी पड़ती है, बिसमिल्ला करतें जी, अब्तिदा सवालों की, आज कोश यहाल है कि क्या बजा है कि जह हम अपने माजी में जाते हैं, माजी किसी बारे में सूचते हैं, तो हम पर अफसुर्दगी या उदासी चाह जाती है, क्या इसका कोई साइंटिपिक रीजन है, जिसने भी इस हवाल किया है, पहले तो यह है कि हरें के साथ यह नहीं होता, ट्रिक की अच्छे मांक्स आए, आप भी साल गिरा होने से कई अच्छे इवेंट्स लिए, असल में माइन को ट्रेन करना पड़ता है कि जब कभी आप माजी के बारे में सोचे तो आपका जहन खुश गवार यादों की तरफ ने है, हमारी जिंदग्यों में सब में अच्छ को याद करें, जिसमें नाकामी है, अफसुर्दगी है, डिप्रेशन है, गुर्दासी है, सैटनेस है, मेरा भी माजी है, मगर आप यकीन नी करें कि मत्तिजाद के बारे में बात करते हैं, अब तो माजी मेरे जहन में आता नहीं है, मगर अगर कभी वक्त कोई माजी आ मुझे कोई असुर्दगी नी होती, कोई दुख नी होता, क्योंकि मैंने अपनी गल्तियों से सीखा है, उसका पश्तावा नहीं है मुझे, हर जिंदगी में नाकामी इनसान को कुछ ऐसे गुर्ब बताती है, कि वो कामियाबी की तरफ ग्रामजन होता है, हर एकी लाइफ मे मेरे भी याद की भी होगा, तो कोशिश करें कि अच्छी बाते याद करें, इसलिए कहते हैं, कि इनसान अपनी जिन्दगी तशक्र के साथ गुजारे, लिव यूर लाइफ इद ग्रैजिटी, शुकर किया करें हर चीज़ पे, इस वक्त जो हाल में आपके पास उसका भी श हाता है, तो आपकी emotional state change होती है, जब emotional state change होती है, तो आपका जो present है, वो affect होता है, यानि इसलिए तो पर आपको आज जाना है, आपको लेक्शर देने के लिए, या एक presentation देनी आप, और आप सोच रहे के माजी में यह हुआ था, कि मैं stage पे गया था, मैं भूल गया, अब वो जो फीलिंग आपको आईगी वो फीलिंग आपको कल भी आईगी वापस तो स्टेट पे पहुंचो के तो माजी अपने आपको दोरा है गा तो चांसिस ही हैं कि शायद आप फिर नर्वस हो जाओ फिर आपको इंग्जाइटी हो बेचेरी और आप भूल जाओ तो इससे बेतर ह कि जब कोई जिन्दगी में कोई ऐसा लमा आए जो आपने परफॉर्म करना है कोई काम करना है किसी को मना करना है किसी को हा करनी है कोई फैसला करना है अच्छे मांक्स लाना है स्टडीज इंपरूव करनी है कोई इमतिहाने कोई बी चीज़ हो उसके लिए माजी को खंगाल कर कोई ऐसी बात लेकर आए जिसमें आपको कामियाबी थी और हर शक्स दुनिया में जो भी मौजूदे उसकी लाइफ में चाहे 99 फीसद परेशानी क्यों ना रही हो एक फीसद कोई न कोई खुशी और कामियाबी तो इनसान अगर अगर अपनी खुशियों वाली बात को गर हो याव घरना फाला है कि अमयों और इमिजें गए अनिमिज इन कम इंट्ड़ा है कि जो बता रही हो यह है कि बरतन बार बार दोने की आतर तो और उनको यह फीलिंग होती है और यह ख्याल आता है क्यों बरतन धोने के बाद उसमें कोई गंधी चीज गर गयी और ये खातून ही होगी मेरे खाल में क्योंकि खवातिन को अक्सार होता है अब ये केरी इसका इलाज कहा है पहले तो ये बीबी जिसने भी सवाल बेजा है ये एक mental disorder कहते है एक होता है disease, बिमारी इसे बिमारी नहीं कहेंगे इसे disorder जानी order का opposite disorder चीजें order में होती है, either disorder तो disorder में इस बिमारी का नाम है OCD Obsessive Compulsive Disorder इसको हम अपनी आम फहम जबान में वहम की बिमारी कहेंगे और कहा जाता है कि हकीम लुक्मान के पास भी वहम का इलाज नहीं था मगर अब दौर में वहम का इलाज है तो सबसे पहले तो यह ख्याल रखें कि अगर चालीस साल से उमर कम है तो यह बिमारी से चुटकारा हासल करना बत simplement आसान होता है मगर अगर अगर चालीस साल से ज्यादा है तो ज़रा मुशकिल होता है तो पहला काम यह करना है कि आपने अपने अपने शहर अपने अलाके में किसी अच्छे माहरे नफसियाद साइकाइटरिस के पास जाना होगा साइकाइटरिस जो है वो आपको दवाई देगा, वो दवाई लेनी होगी एक तो मुझे समझ में नहीं आता कि लोग साइकाइटरिस के पास जाते वे डरते क्यों है और पिर अगर दवाई दे तो एक ही जुम्ला होता है दवाई दिये सारे दिन नीद आती है ये होता है भई नीद आती है इसलिए तो आती है कि वो psychiatrist की दभाई आपको ठीक कर दे आज मैं खादून को बता रहा था कि अगर एक पतीली में पानी है और वो पानी एक चूले पर है और चूला जल रहा है तो जब तक वो चूला जलता रहेगा पानी उबलता रहेगा अब मैं अगर चाहूं कि पानी में हाथ डालके कुछ चीज है उसके अंदर, निकालूं, अंडा बॉइल करने रखा है, मुझे बॉइल एंडे बहुत पसंदे, तो अब मैं हाथ नी डाल सकता है, उबलते वे पानी में, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, चूले को बंद करना होगा, उसके बाद पानी जब खंडा होगा, तो मैं हाथ डालकर उसमें से अंडा निकाल सकता हूँ, इस बीमारी में भी यह होता है कि कुछ अर्से के लिए दवाई लेनी पड़ती है, जहन पुरसुकून हो जाता है, शान्त हो जाता है, कॉइट हो जाता है, उसके बाद तेरपी मुफ्तलिफ की जाती हम भी करते हैं तेरपी और यह प्रॉब्लम जो उसका सॉल्व हो जाता है, डिसॉडर में एक चीज़ याद रखे कि डिसॉडर उस वक्त होता है, जब ब्रेन के अंदर जो कैमिकल है, उसमा बैलेंस में प्रॉब्लम, उसको इंबैलेंस हो जा अभी एक रिसर्च होई है, जिसमें उन्होंने पांच चीज़ों को आइडेंटिफाई किया है, रिसर्च के जरीए जिसकी वज़ा से कैंसर होता है, उसमें एक स्ट्रेस है, एक स्ट्रेस है, एमोशनल स्ट्रेस, नौकरी चली गई, कारोबार में प्रॉब्लम हो रही है, रिसर्च उमें प्रॉब्लम है, किसी वज़ा से एमोशनल स्ट्रेस बार बार आपको है, यह कंटियूस्ली है, तो वो रास्ता पैदा करता है, कैंसर के पैदा होने हो. इस्ट्रेस एतनी खराब बिमारी हैर, ज्यादे तर अमराज एक कल्प जो है, वो स्ट्रेस की वज़ा से यादधाश कमजोर होती है स्ट्रेस की वेजा से पेट के अक्सर अम्राज का तालुक स्ट्रेस से है जिल्द के बेश्टर अम्राज का तालुक स्ट्रेस से है स्ट्रेस बड़ी खतरनाक्षे है अजान आली दो में डुम जाते हैं जब लगना झाल कर दो झाल तो लाइफ में स्ट्रेस तो हो गई हो तो ऐसा मौकान यह स्टूड़न्ट है इनकी लाइफ में स्ट्रेस है छोटे बच्चे की लाइफ में स्ट्रेस है पढ़ाई का स्ट्रेस है मदरसा जाने का स्ट्रेस है मौलवी सहाब से मार खाने का स्ट्रेस है क्लास में टीचर से मार खाने का स्ट्रेस है तो हर शक्स को किसी भी उमर का हो उसको स्ट्रेस है जिसके पास बहुत ज्यादा है उसको ये स्ट्रेस है कि चला ना जाए income tax वाले नापकर ले फिया नापकर ले अना गोर्वेंट ना पकर ले जिसके पास नहीं उसको फिगर एगकर किखिया करूंगा तो हर शक्र स्ट्रेस स्ट्रेस की चार किसमें होती है ये को दा फिजिकल स्ट्रेस जिस्मानी स्ट्रेस तफसी starting नहीं बताओंगा सिर्फ हलका से इशारा करनों आपको हर लम्मे हमारे जिसम के उपर एक बोज है ग्रैविटी का और यह बोज की विजए से हमारे जितने भी मोरे हैं उन पे प्रेशन पड़ता अगर आपके सर पे 20 किलो का एक बोरी हो सिमिट की तो क्या होगा कंटिनुसली प्रेश होगी तो एक यह रीजन है दूसरा दिल मुसल्सल्द हरकत करता है धरकता है शरिया उनों में खून दोर रहा है तो यह तमाम चीज़ें जिसमानी स्ट्रेस पैदा करती है अप्लस आप कामकाश करते हैं जिसमानी तौर मे बात करना वोबी स्ट्रेस है उसका अबद करने वाली की देथ हो गई बच्चों का प्रॉब्लम है जिसके विजा से इमोशनल स्ट्रेस हो अजाना रहे के था कि रहे हो जचले के रहे रहें है यहाल। का च मिक रहरें से खिरने एंवा से रहें हो खिरने रहाना रहेワ्लओा को रहे चौह खिरने रहे हो थम्रहत लंद करोWH αυτό सबस्ट बाग़न संड़िगान उना रभा सुट्डारे, चुट्टारे, परेओ रगान राल दो भी कहां? यह नायन कुट्टारे, झालिकान रालcekt ov जान रहा हुआन. प्राइबुर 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 ₹ प्राइबुर nylon आरे जाद मौनने तो प्राइबुर एक एमोशन स्ट्रेस है जो आपकी एमोशन को चेंज कर देता है गुसा आजाता है, रोना आजाता है बेबसी महसूस होती है अब सुर्दगी या उदासी होती है ये भी स्ट्रेस खौस करता है तीसरा स्ट्रेस जो रहता है उसे करते हैं कॉगनेटिव स्ट्रेस ये स्ट्रेस का मतलब है कि एक सिचुएशन आपके सामने आप उसे परसीव कैसे करते हैं तो निकान्प रिया Алवा उता हैं कि प्राइट अिझ हैं और बाती मेरे साथ कुछ। भागना उता है, लड़ना, तीन रिस्पानस होते हैं या आप जॉब छोड़े आप मालिक जो है उसका आपका जो फंड देना था वो फंड नी दे रहा तो ये चीज़ें बड़ी तकलीफ देती आपको क्या आपके पास कॉलिफिकेशन है एक्सपीरियन्स है बगर जॉब आपको नहीं मिले या आपके अतराफ में लोग रिश्वत लेते हैं और आप नहीं लेते हैं और उसकी वज़े से आप कभी कभी परिशान होते हैं इंटर्नल कॉन्फलिक्ट आपके अंदर पैदा होता है तजात कि पता नहीं मैं लूँ ना लूँ अगर लेता हूं तो खुदा को कर लाग को क्या जवाब दूँगा नहीं लेता तो मेरे बच्चों का इडूकेशन कैसे होगी ताली कल मरे पास एक साब आयते वो उनकी तंखा एक लाग तंखा और बाकी जो कमिशन वगड़ा थे एक लाग चालीस दार के करीब थे कंपनी में और आप वो कमपनी में चुक्के डाउन साइजिंग हो रही तो उन्होंने कमिशन बंद कर दिया अब उनके पास एक लाग प्रुप्या महीने का मिलता है अच्छा देखा जा तो एक लाग बहुत है मगर तीन बच्चे हैं जो स्कूल जाते अच्छी अगर उनकी फीजे निकाल दे तो मेरे खाल में चालीस पचास साथ हजार तो फीज चलीगी फिर घर पे अंदर खाना पीना मेडिकल ही है वो तो कहां से लाएंगे बहुत परिशान थे तो अब ये चीजे इनसान के अंदर कॉग्नेटिव स्ट्रेस पैदा करती है और कॉग्नेटिव स्ट्रेस सबसे बड़ा प्रॉब्ली में करता है कि इनसान फिर घलत रास्ते की तरफ जाता है हराम की कमाई की तरफ जाता है या घलत रास्ते की तरफ जाता है जुर्म की तरफ माइल होता है कॉग्नेटिव स्ट्रेस और चौथा डिस्कवर हुआ 9-11 के बाद मगरिब में बड़ा इंट्रेस्टिंग है और उसे कहते हैं स्पिच्छल स्ट्रेस तो कि 9-11 का वाकिया हुआ उसके बाद अमेरिकन्स तो बहुत घबरा गए और अब जो आप देख रहे हैं मुस्छल सलकी जी कोई गाड़ी मार के चला रहा है कोई गोलिया मार रहा है कॉमन हो गया ना अमेरिका में ये वाकिया वज़ा ही है कि उसके बाद उनको पता चला कि जिन्दगी का मकसद क्या है मतलब मैं आता हूँ पढ़ता हूँ लिखता हूँ मैंनत करता हूँ साट साल में डिटाइमेंट हो जाती है बच्चा मेरा कहा है मुझे नहीं पता बेटी मेरी कहा है मुझे नहीं पता साल में एक दफा फादर्स डे मदर्स डे पर फोन कर देते या पर थेंस गिविंग डे उनका होता है उस पर सारे जमा होते बाकी कुछ भी नहीं पता तो अब जिन्दगी का मकसद कि अगर मैं सच बोल रहा हूँ तो सच इसलिए बोल रहा हूँ कि मेरे मार्शरे ने मुझे सच बोलना सिखाया है मगर क्या सच बोले के लिए कोई और भी मेरे पास फलसफा होना चाहिए जिंदगी का एक हायर फिलोसफी होनी चाहिए वो नहीं है क्योंके रिलिजन नहीं है दीन नहीं है उनके पास तो वहाँ पर ये वैक्यूम एक खला महसूस कर रहा हमाद लिए आप देखें इतना स्ट्रेस है हर किसम का स्पिचल स्ट्रेस भी है वो सुबह निकलता है रात को आता है सेरेडे संडे दो दिन छुटी होती है एक दिन रात को कलब जाके पी लेता है थोड़ा सा डान्स वांस कर लेता है संडे को घर वर साफ करता है जल्दी सो जाता है मंदने को जौप पर जाने में यकीन से कहता हूं कि अगर गोरा शराब नियूभा, तो रात को सो नी सकता है वो जो पीता है तो उस रात को कम से कम नीद आ जाती क्योंके नीद इसलिए नी आती कि जूदगी में वेक्यू में खला है और ये खला बड़ा खतरनाग है देखे अगर मैं रिश्वत नहीं लेता तो मैं इसलिए नहीं लेता कि मेरे रब ने मना किया है ये किसी की हग तलफी होगी ते मैं रिश्वत दूँगा है रिश्वत दूँगा है तो मैं नहीं लेता मेरे रब के लिए नहीं लेता कि मेरे रब ने का मतलो मगर अगर मेरे पास रब का कॉंसेप्ट ही ना हो और मैं रिश्वत ले रहा हूं या दे रहा हूं और फिर एक दिन मैं सोचता हूं कि यार मैं क्यों ले रहा हूं क्यों दे रहा हूं या फिर मेरा माश्रा कहता है रिश्वत है ही नहीं मेरे माश्रे में तो मुझे तो माश्रे ने ट्रेंड किया है कि रिश्वत नहीं होनी चाहिए मगर मैं इसलिए नहीं ले रहा कि मेरा रब मुझे कह रहा है Are you getting my point जो हो बता रहा एक higher purpose of life होनी चाहिए भाल पक्र्ण है, फिलोसेफी जिंदगी दोंगी चाहिए वहना है उत्व हो रहने क travel क मिसिग है तो हम पहराम होने के बावजूद जिंदगी के इंदर एक खास किसम की कम है, और उस देन अभरे यह जा थी उसको कम नहीं किया जा जा सकति है कुई प्राइरिका में बहुत ज्यादा है और सारा का सारा जो जिन्दगी ए इनसान की वो सिर्फ दौलत के हुसूल के लिए ताके जिन्दा रह सके अगर मॉर्गेज नी भरी तीन में तीन दफा मॉर्गेज ता आप गर से निकाल दी आपको खता है आप रोड़ पे आगे कई मकसद के तहर गुजारते ही एक खास फलसफा है हमारे पास हयात का तीसरा सवाल ही तो खातुन प्लीज साइकारिटर्स के पास जाएए फिर आप हमें एमेल करें हम आपको बताएं कि आगे क्या करें एक बड़ा इंटरिस्टिंग सवाल आया शुकर है कि ये जो हमारे दोस् नाजरीन और नाजरीन ये बड़ा सोचने शुरू कर दिया इनों आज से 15-16 साल पहले इसके सवाल नहीं आते थे अब आने लगे तो जहनी सता बुलंद होई आती है इस थर्दे लेक्चर का फाइदा सबसे बड़ा ही है कि आपकी जहनी सता बुलंद होती है और होनी चाहि लेशिंशिप एक्सेफ़ बड़ा है कि हम कहते हैं कि मेरे अंदर सब कुछ है काइनात मौझूद है तो मुझे दूसरे इश्टों की क्या जरू होती है जिंदगी में पालने की सिवाए ऑलाग थे जब आप पढ़के इम्तिहां देते हैं उसके बाद वो पर्चा चेक होता है उसके बाद आपको खबर मिलती है कि आपकी कितने माक्स आए पास होए और अगर पास होए तो कितने माक्स आए तो ऑलाग जो है उसकी तर्विय जब आप करते हैं और फिर जब ऑलाग बड़ी ह होती है तो आपको अपनी तर्बियत के मार्च्स मिलते हैं आपको बड़ी होती है तो आपकी तर्बियत का पता चलता है उसए नाकाम रहे या कामियाब रहे और कामियाब रहे तो कितने कामियाब कि आपकी ऑलाद पता है कि आपका परोसी सबसे बड़ा आपके बारे में केरेक्टर बता सकता आपके जब पुलीस के पास केरेक्टर सर्टिफिकेट लेने जाते हो वो परोसी उसे पूछती है यापका परोस ही आपकी पैचान है आपका रोय परोस्यूंके साथ कैसा है वो रिफ्लेक्ट करता है आप खुद अपने आपको देखते हो इसी तरह जो लोगों के साथ आप काम करते हो किसी आफिस में जो मुलाजम आपके घर पे काम करते हैं या आप दूसरे लोगों से मुंसलिके परोस में ओ, दोस्ती, यारी, रिष्टदारी, तमाम रिष्टे आपके लिए आईने की तरह है, और ये आईने बड़े जरूरी है, क्योंकि अंदर तो सब कुछ है, मगर आपको कैसा पता चलेगा कि अंदर कुछ है, जब तक कोई बता है, तो रास्ता कौन सा लूम है, तो रास्ते में क्या क्या मुश्किलात आएगी, कहां पानी मिलेगा, कहां खाना मिलेगा, रात को सोने के लिए क्या करूं, वाश्रूम जाने के लिए क्या करूं, तो क्या क्या चीज़े रास्ते में आएगी, तो इसके लिए रहबर चाहि और जो कुवत हैं उन कुवतों को पहचांदने के लिए आईना चाहिआ है हर आदमे अपने आपको अच्छा समझता है बईमान से बईमान अपने आपको इमानदर समझता है क्योंकि हो हर बाइमाने की justification देगा हर बैमान जिस्टिफिकेशन देगा हर चोड़ी की जिस्टिफिकेशन देगा हर मिलावत करने वाला मिलावत करने की जिस्टिफिकेशन देगा मगर उसके अंदर जो कमी है खामी है उसका पता सामने वाला बताएगा उसके इसलिए रिश्टे जरूरी है तो कि रिष्टों के बगार पैचार नहीं है यही रिष्टों के अंदर आमाल है और यही आमाल में सजा है या जजा है जो भी आपकी है Next question Can you please elaborate on this quote of Nikola Tesla If you want to find the secret of the universe think in terms of energy, frequency and vibration I think if I am knocked wrong हुरूज को पता हुरूज आ गई बाइदवे Nikola Tesla जो है शादी वो आदमी जिसने electric गाड़ी बनाई है Tesla के नाम से गाड़ी वो ही है न बड़ा visionary आदमी है बड़ा जबरदस इंसान है पर अब गाड़ी तो कहले 2020 में तो Sweden में Sweden ने एलान कर दिया है नहीं 2020 में चालीस में तमाम गाड़ी है Sweden में बिजली पे चलेगी कोई petrol, gas, कुछ यूज नी करेगी तमाम गाड़ी दूसरा इंडिया में भी उन्होंने शुरू कर दी शाद पाकिस्ता में भी एक गाड़ी आ गई पर यहां तो पंप पे पेट्रॉल और सी एंजी नी हो था चार्जिंग के लिए जगा आ दिश रहे है अब बिजली नी हो तो चार्ज किया करेकी गाड़ी तो बड़ी खुब्सूरत मैंने अभी पिछले साल अमेरिका गया तो में बेटा मुझे लेकी गया था इसके शोरूम में यहां गाड़ी है सारा इलेक्ट्रोनिक्स क्योंके ना गैस है ना पेट्रॉल है तो उस सेंस पे जलने की कोई चीज नहीं है बहुत खुब्सूरत जारी है अच्छा जी अभी लों नहीं कहा है कि जो टेसला सहाब है उन्होंने कहा है कि अगर अपने रास दूनने हो काइनात के अगर आपके काइनात के अंदर रास दूनने है कि काइनात क्या है कैसी है तो आप सोचना शुरू करो इन टर्म्स ओफ एनरजी वाइबरेशन और फ्रीक्वेंसी मेरे खाल में माइन साइंसिस के स्टूलेंट्स को समबब बताने की जरूरत नहीं कि क् हर शेय की जो असल हकीकत है वो एनरजी एनरजी के अंदर वाइबरेशन भी है और एक खास फ्रीक्वेंसी भी है जब ये फ्रीक्वेंसी हाई हो जाती है तो कुछ और काम होते हैं जब लो हो जाती है तो कुछ और काम होते हैं आपके ब्रेन के अंदर इलेक्रिकल एनरजी ह अब उसकी frequency है जब frequency change होती है vibration change होती है किस frequency पे कोई share है उसकी vibration से पता चलता है तो जब brain के अंदर frequency आपकी जो 40 cycles per second से लेकर zero भी है उसमें जब आप deep जाते हैं और frequency कम होती है और vibration कम हो जाती है तो फिर आप एक और दुनिया में होते हैं वो दुनिया जो आपके जिसम से अलग है एक और दुनिया तो ये काइनात के राजों को समझने के लिए हम normally जब सोचते हैं हम सोचते ठोस, solid में सोचते हैं उससे beyond जाना पड़ेगा for example हर ठोस चीज जो नज़र आती है दिवार है, जमीन है, च्छते vibration है, और फ्रिक्वेंसी है खास की जब की, किस रफसास से electron, neutron की गूम रहा है और उसके घूमने से क्या vibration पैदा होती है अब आप दिवार पे हाथ रखेंगे तो आपको महसूस नहीं होगी vibration मगर जिनों ने सिल्वा किया है, पता नहीं मेंसे कितने सिल्वा किई है, अपने की ए, जब हम दिवार के अंदर जाते हैं तो हमें रोश्णी भी नजर आती है, हमें बू справ़नी आती है, हमें आवाज भी आती है विस सारी चीजें और temperature के भी पता जलता है दीवार के भार के temperature अंदर का क्या भार का क्या है ये भी फिर्ट फैसिस होता है क्योंकि उस वक्त हमारी frequency कुछ और होगी काइनात के राजों को समझने के लिए जिन terms को जिस चश्मे को लगाना होगा वो energy, vibration और frequency का चश्मा होगा इतनी अजीब और गरीब बात है चुकि हम इन से नाशना इन तमाम चीज़ों से तो हम इस level पे सोच ही नहीं सकते हमारे universities में भी बच्चे जो है उनको पता है नहीं गया कि हसल हकीकत जो माद्दे की है वो energy लिए और अगर उस energy term में सोचेंगे तो research बहुत तेजी से आगे जाते है आप सोचें एक Berkeley और कई universities में नाफ कर देने पर वो कहते हैं forgiveness जब इनसान करता है तो उसका emotional state चेंज होता है और emotional state चेंज होता है तो उसके अंदर vibration चेंज होती है vibration के एक और निसाल देए आप कभी जाते हैं किसी शक्स से मिलते हैं पहली दफ़ाँ आपने उसको कभी नहीं देखाँ आप पहली दफ़ाँ मिलते हैं उसके अंदर से कोई vibes आती है वो vibes आपको अच्छी लगती है वो आदमी आपको अच्छा लगती है और कभी किसी से मिलते हैं अजीब सी एक कराट सी मैसूस होती है उस vibration से जो उसके अंदर से निकल रही है अब वो vibration कहां से पैदा हुई उसकी सोच से उसकी सोच जो है वो change करती है frequency को और जैसे frequency को change करती है vibration change होती है तो हर चीज़ eventually in terms of काइनात में जो हर चीज़े उसका जो eventual evolution हुआ है वो हर चीज़े हुए कुन फाय को अच्छा जी नेक्स सवार how do we stop judging people I want to learn the art where there is a balance between the ability to analyze a person and being judgmental please elaborate how to do it अच्छा इन्हों ने काई जी हम लोगों को judge करते है what do you say judge Allahma sahab जज को उर्दू में क्या कहते है Allahma sahab चले गए नापना और तोलना ने वो तो आसान लबजों में है नापना और तोलना जज का परकना Allahma sahab जजमेंटल को क्या कहेंगे उर्दू में या जज करना लोगों क्या कहेंगे जज करना हम जजमेंटल हैंना हम लोगों को परकना शुरू करते हैं अच्छा चलो जी सॉरी डिस्टरब किया उर्दू की साथ तो यह कहना है एक हम जज़ करते हैं, जैसे ही कोई शख्स हमारी सामने आता है, अजनबी है जान पिचान वालूगा, जैसे हम उसे देखते हैं हम जज़ करना शूरू कर, जूतों से, कपड़ों से, पहले तो यह चीज़ होती है ना, बाल से, दाड़ी से, चश्मे से, आंख स कि इसके आँक कैसी है चश्मा कैसा है चैरा कैसा उसके बाद बातों से उपर बातों के बाद को ऑगर राज्जशनबिये तो परता है तुम जच करना शूरू भार अब यह जो हमारी जज्मेंट की आदत है यह आटमेटिक है बच्पन में अगर इसमा बाप ने कंपेर किया आ एनिलाइजिंग एटिटूट में फर्क है। एनिलाइजिंग एटिटूट जो है वो सलाहियत एंसान में कि वो किसी की शक्सियत को देखकर उसकी शक्सियत के मुक्तलिफ पहलूओं के बारे में इल रखते हुए उस शक्स के बारे में एक नजरिया कायन करता है। मगर उस नजरी में उसके अपनी जाच शामिल नहीं होते हैं इसकी सबसे अची मिसाल है एक सर्जन जब ऑपरेशन करता है तो वो काटता है जिसम को छुई के साथ काटता है मगर उसे कोई घवराट नहीं होती कोई डर नहीं होता खून भी निकल रहा होता है वो खासकर जो बड़े खतरनाक किसम के ऑपरेशन होते हैं जिसमें नियोरो सरजरी ब्रेंट सरजरी इसी तरह गुटने का ऑपरेशन नी रिप्लेस्मेंट जिसके अंदर ड्रिल औ कटर से घड़ी काटी जाती है मतलब धिल जाए आदम उस आवास से जो सुनाई देदी जब अगर उन्हें कुछ नहीं होता क्यूंकि वो नॉन जिजमेंटल है यनि डिटैश्मेंट होती है अच्छा आप जाएं उसके पास कसाही के पास जब वो गाई को जबा करता है बकर इमोशन्स नहीं है उसके अंदर कोई इमोशन्स नहीं है वो एक काम कर रहा है इसी तरह डॉक्टर अपना काम कर रहा है उसका परपरजी है कि भी मरीज की जान बचाई जाए या मरीज को ठीक किया जाए उसकी जात शामिल नहीं है जब हमारा अपना उपीनियन शामिल होता हर चीज में हम बड़े उपीनियेटिड लोग हैं हर चीज के बारे हमारी एक राय हर चीज के बारे में राय और उस राय से हम दूसरों को परकने की कोशिश करते हैं तोलने के नापने की कोशिश करते हैं तो हम जज्जमेंटल होते हैं अब इसके लिए Detachment Attitude Detachment Attitude के तरीका कार यह है तरीका कार यह है के पहले माजी के बहुत सारे वाकिया थे आपने जिसमें आप Emoosional थे पुस्षे में थे या बहुत खुश भी थे उन वाकिहात को याग करें बारी-बारी और तसवर करेंगा वो वाक्या सामने हो रहा है, स्क्रीन पे मैं यहां पे हूँ मैं देखना हूँ अपने आपको, मगर मैं उस वाक्य के अंदर इस वक्त मौझूद नहीं है मिरी बात समझ रहे हैं NLP की कुछ टेकनीक से कि वो वाक्या चल रहा है, मैं मौझूद हूँ मगर मैं उस वाक्य के अंदर इस वक्त नहीं उपहले था अगर यह आदत डाली जाए तो खुशी गम दोनों कभी खुशी कभी गम दोनों से डिटेश्मेंट जरूरी है बहुत ज्यादा खुश होना भी गलत है तो कि जब बहुत ज्यादा खुश होते हैं तो बहुत ज्यादा खंगीन भी होते हैं यह पेंडलम की तरह है पेंडलम समझते हैं घड़ी का वो जब वो लेफ्ट पे जाएगा तो उतना ही राइट पे जाएगा तो बैलन्स स्टेट यह होता है कि खुशी अच्छी बात है मकर उस खुशी को अतनी ज़्यादा महसुस ना करो कि फिर वो किपैसिटी पैदा हो जाए कि कल गम भी इतनी ही शिदध से महसुस होगा दुग भी इतनी शिदध से महसुस होगा यह किपैसिटी पैदा हो जाती है बैलंस्ट होना जगह आज़र स्वालाव अलब की जिंदगी, तमाम जिंदगी बैलेंस था चीज में, बैलेंस था, और ये बैलेंस इत्सान ला सकता है, प्रैक्टिस के जए, नेक्स सवाल, अच्छा इस दफा सवाल भी सारे अल्नामा साब इंग्लिश में आरे, एक आद आया था रोमन में पाकी इंग्लिश में, we dream while sleeping, and go through different frequencies of brain, but we are not conscious to control the dreams, my question is, if we control the frequency in which we dream, then it will be said to be a dream or a real event, समझाओ, सहाब ये कह रहे हैं कि, रात को जब नीन में हम खाब देखते हैं, तो brain की मुखतली frequency होती है, हमें conscious नहीं होता, हमें शाओर नहीं होता, प्रिकोज हम खाब देख रहे होते हैं, और चुके शओर नहीं होता हम dream को control नहीं कर सकते हैं, सवाल है, कि अगर हम उन brain की frequency को control करें, जिस पे हम खाब देखते हैं, तो फिर वो खाब हमारे लिए हकीकत, ये हकीकी event होगा के नहीं होगा, I think वो करना ये चाहरे हैं, शायद क किसी खाब में जाना चाहरे हैं, वो inception देखी होगी उन्होंने, किसी के खाब में भी आप जा सकते हैं, या फिर ये अपनी मर्जी का खाब देखना चाहते हैं, अब ये fact है कि नीम में आप एक cycle होता है, उसे ram sleep कहते है, rapid eye movement, आखे यू यू होती है, नब्बे मिनिट का एक cycle होता है, देर गंडे का लगबद, और average में अगर आप गंटे रात को सोते हो, साथ या आठ गंडे, तो minimum कम से कम चार मर्तबा उस cycle से गुजरते हो, अब उस cycle में खाब होते हैं, तो खाब में चुके आप को शवर नहीं होता कि आप खाब देखने, तो वो खाब के अंदर time distortion भी होता है, या आपको लगा है कि पताँ इतना लंबा खाब देखा हो पतल एक मिनिट थी, या आपने एक मिनिट खाब देखा मगर आपको लगा कि खाब लंबा था, या आप वाइस वरसा हो सकता है, या खाब बहुत छोटा था मगर आपको लगा कि आप आदे गंटे से टाइम डिस्टॉर्शन होता है अब यह रैम स्लीप आटोमेटिकली है किसी लिए कहते हैं कि नींद की दवाई ना ली जाए तो बेतर है कि नींद की दवाई जो है वो आपको गही नींद सुला देती है रैम स्लीप बड़े जरूरी आपके लिए किसी शक्स की भी जहनी सहथ के लिए और जिस्मानी सहथ के लिए रैम स्लीप जरूरी है मैं जो बात कह रहा था कि उन्होंने जो कैंसर के बारे में रिसर्च की कि क्या वजू हाते है बड़ी इंटर्स्टिंग रिसर्च है जिसमें एक तो यह था कि स्ट्रेस दूसरा था स्लीप अगर आप स्लीप डेपरिवेशन आपको है याँ आप रोज साथ घंटे मिनिमम नहीं सोते तो इवेंचुली करते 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 आपके अंदर बिहेवियर चेंज होता आपके सेल्स का जिसर्ण आप नहीं सोते हैं आपके सेल्स को भी सोते हैं उनको भी आराम मिलता है बड़ी अजीब और वरीब ट्रीज है तो स्लीप भी अतनी ही जरूरी है कैंसर की प्रिवेंशन के लिए कि जितनी बाकी तमाम चीज़े जरूरी है तो अब हालत नीम में जब आप की ब्रेन फ्रिक्वेंसी कम होती है एक अंदाजा है जो साइंटिस्ट कहते है कि जी दस साइकल से लेकर पांच चार साइकल तक की स्पेक्ट्रम है उसमें आप नीम में खाब देखना शूरू करते हैं जो खाब आप पांच साइकल से नीचे देखते हैं हमोँआन वो सच्चे खाब होते है या फिर साइकल से नीचे देखते है मगर वो खाब रियल इस सेंस में होगे कि जो वाक्या होने वाला है वो मन हो मन नजर आया आप और जो खाब आप 10 cycles per second पर देखते हैं वो भी सचे खाब होते हैं मगर वो symbolically होते हैं symbols आते हैं उसमें even as it is नहीं आता है वोही चेरा नहीं आता मगर वो symbol होता है for example मुझे आते सालों पहले मौश साल पहले गी माँ मेरे दादा हयात थे तो मेरे वालिद का अलसर हो गया उस जमाने में अलसर की दवाईय नहीं थे अब तो अमनी प्रिजोल वगरा मिल जाती है प्रिवेंशन के लिए तो सर्जरी होनी पड़े तो स्टमक का पेट का एक हिस्सा काटना पड़ा हुआ तो बड़ी क्रिटिकल कंडिशन में उनको एटमिट किया थे ब्लीडिंग होना शुरू होगी तो रात को सर्जरी थी मेरे खाल में सुबा च्छे बज़े रात को मेरे दादा ने खाब देखा खाब ये है के चारो तरफ पानी ये च्छत है घर की और मेरे दादा और उनके बेटा नहीं मेरे वाले दोनु च्छत पे खड़े इतने में मेरे वाले का पैर फिसलता है और वो पानी में गर जाते है मेरे दादा चीखते हैं कि अब क्या होगा बेटा क्योंके तुफानी पानी है सेलाप टाइप की चीज़े एक दम से एक हाथ निकलता है पानी में से और वो हाथ पानी में जाकर मेरे वाले वाले को इसे उठाकर वापिस फैंक देता है चछत पर और मेरे दादा की आख खुलती है उसके एक दो धंटे के बाद हॉस्पिटल से अर्ली मॉनिंग का खाव हॉस्पिटल से फोन आया कि बस बाल बाल बचे वो हिस्सा जो काट के निकाला उसको जैसी उन्होंने जार में दादा वो टुकरे टुकर हो गे अगर एक देर गंटा भी लेट हो जाता है तो यह फट जाता पेट यह सिंबॉलिक खाव था वो हाथ किसका था रव जाने पानी सिंबल था जिंदगी की अलामत थी या मौत की अलामत थी या डूबने की अलामत थी दूबने के अलामत मौत के अलामत हुई ला और वो हाथ कोई गहबी ताकत थी जिसने निकाल कर बाहर फैंका और बच गए तो ये सिंबॉलिक खाव है मगर अगर आप देख रहे हैं कि खुदा ना खास्ता एक जलजल आया है और ये शक्स है जिसको आप जानते हैं और वो दब गया मलबे में और खुदा ना खास्ता खुदा ना खास्ता चंद दिन के बाद एक्जेकली वोई सीन दोराए जाए तो उसे सच्चा खाव मगर नॉन सिंबॉलिक है दोनों सच्चे खाव होते हैं तो ये जो दस साइकल्स पर सेकेंड की नीचे की दुनिया है ये बड़ी हजीब और खुरीब दुनिया है इन फैकि चौदा से शुरू होती है और पांट चार तक वहुच्चती है बड़ी हजीब और खुरीब दुनिया है ये दुनिया रोहानी दुनिया है पूरी की पूरी है इसको माइन वर्ल्ड भी कहते हैं मेंटल वर्ल्ड भी कहते हैं और हम सिल्वा में और फोर डैमेंशन में यही तो ले जाते हैं आपको इसके तो तभी तो आपके काम होते हैं सारे के सारे तो यह दुनिया बड़ी हची ट्रेनिंग लेनी पड़ती इसके लिए तो अगर आप ब्रेन फ्रिक्वेंसी को कम कर सके तो यह खाब आपके कंट्रोल में आ सकता है इसे कहते हैं लूसीड ड्रीमिंग और सु कि आप वो खाब देख रहें जो आप अपनी मर्जी देखना चाहिए यह खाब में आपको करीर आनी को पूरता आपने इसको अटा दिया मधूरी को ले आज़ पुरानी है मगर अभी भी बड़ी ग्रेसफुल है मधूरी डिक्स आखरी सवाग कितना टाइम रहे गया सलीम सब्सक्राइब आखरी सवाग यह भी इंट्रेस्टिंग है आपने देखी होगी सीक्रेट के नाम से एक डीवीडी भी मिली है सीक्रेट के नाम से किताब भी निकली है बड़ा उस पे शोर हुआ दुनिया में जो लॉफ अट्रेक्शन पे बेस्ट है हम 35-36 साल से लॉफ अट्रेक्शन सिखा रहे है लोगों को यकीन नहीं आते है गोरों ने कह दिया ताब सबको यकीन होगी है लॉफ अट्रेक्शन जो आफ फोर डैमेंचन में सीखते है और हिस हिल्वा में सिखते हैं वो law of attraction और दुआ भी law of attraction है पूरी पूरी दुआ law of attraction है अब ये कह रहे हैं बात interesting है कि अगर हम feel करते हैं मैसूस करते हैं अपने अपने दिल में अपने जहन में दुखी पर या दुख sadness जो लोग तकलीफ में उनको देखकर दुख होता है गरीब है बीमार है बेवस है बेसारा है यतीम है उनको देखकर हमें दुख होता है दूसरों को तकलीफ में भी हम कल पता नहीं आपने समा पे देखा नहीं देखा शो कर देखने काबिल शोता सुबा नौ बजे चौना तो लोग रहते हैं महां पर जो चौदा साल का बच्चा था जिसको पुलीस वाली की गोली लग पे अब उसके धर पे कल सुबा गये था मेरे साथ जुनेद इकबाल भी था वो जो रिलिज्यस प्रोग्राम भी करता है तो ब्रेक हुई तो मैं और जुनेद थोड़ी देख घर था तरी बस्ती है बहुत ज्यादा होरंगी टाउन तो इनकी जो दिवारें वो छोटी थी और घर भी छोटे और गलियां भी छोटी तो मैंने जुनेद को का मैंने का देखो जुनेद गोर करने की बात है दिवारे चोटी है घर चोटे हैं गली चोटी है मगर दिल बहुत बढ़े हुए नियरली पूरा परोस वहाँ पर जगानी के अंदर चार चार पाईया उसकी लड़की बच्चे की फैमिली भी है हजार आके परोसी आगर लाइन से और इतने दिन से परोसी ख्याल रख रहे हैं और उसी वक्त उसका दादा लड़के गार जो बिचारा जिसको गुली लगी है वो मांसरा से आगे कोई जगा है गां वहां से वो बिचारा बहुत गरीब लोगे तो बस में होके आए उसी वक्त वा परोसी काम आते हैं असल परोसी कहां कि यह होता है तो वहां हर कोई रो रहा हारा आख अच्छबार थी बहुत बड़ा लॉयर भी हमारे साथ था मंदोखेल साफ और लोग भी थे बता नहीं सकता वो क्या ट्रेजिट और बहुत ही गरीब लोग इंतिहाई गरीब लोग अब सवाल ये है कि लोओ अट्रेक्शन ये दे सीक्रियट ये कहती है कि जो आपके दिल में हुगा जो आपके मन में होगा जो आपके जैन में होगा वो आप अट्रेक करेंगे तो इनका सवाल ही है कि जब हम लोगों को तकलीफ में देखते हैं परेशानी में देखते हैं और हमारा दिल अफसुर्दा हो जाता है या हम गम मुब्तला हो जाते है तो क्या इसका ये मतलब है कि इसका मतलब हम दूसरों का एहसास ला करें कहने का मतलब है कि अगर हम ट्रेजिडी में देखते हैं तो ट्रेजिडी एट्रेक हम करते हैं कि नहीं करते हैं क्या दूसरों को तकलीफ में देखकर क्या वो तकलीफ हम अपनी जिंदगी में अट्रेक करते हैं कि नहीं करते हैं अगर करते हैं इसका मतलब हम अपने अहसास को खतम करते हैं पहली चीज तो यह है अट्रेक नियत से होता है नियत वो लिवर है कि जो अट्रेक करता है अगर आप अफसुर्दा है, मगर आपकी नियत निये कि आप अफसुर्दी की कोई ट्रेक करें तो आप नहीं करेंगी, मगर अगर अगर आप खुश है और आप चाहते हैं और नियत करते हैं कि आप आती रहे या मौझूद रहे तो वो खुश ही आईगी, there is law of attraction, अगर आपके दिल में एहसास खतम हो गया, तो आप इनसानियत के जो मरतबे पे फाइज है आप गिर गए, आप इनसान जानवर भी नहीं है, क्योंकि जानवर को भी आपका एहसास है, हमारा डॉगी है न यह आप देखे हुरूज के आने से 15 मिन्ट पहले उस चीख चीखना शुरू कर दिया, जबकि गाड़ी भी नहीं आई थी यहां और वो जब से उरूज आई यह दिवानों की तरह उसके पीछे पीछे हर जग़ा साथ है, चूँकि वो 15-20 दिन से नहीं थी यहां पे मैंने से चानवर को भी ऐसास है, कुट्टे को खास कर आपका एहसास है, गोड़े को आपका ए एसास है इन्सान को नाओ था अगर एसास नाओ तो ओ कि इन्सान रहा ही नहीं। तो यह जो लट ये अपसे इंपती जिसको हंधर्दी कहते हैं दर्द दिल कहते है अक्सल वठ सब्सक्राथ ये को लिफिकेशन इसपस्द इंटेलिजेंस की है जिसrama हम ईम heir कि आ हैं intelligent emotional होना अलग बात है emotional बहुत हैं मगर क्या हम अपने emotional के अंदर intelligent है के नहीं है यह different तो यह जो रिसर्च थी उसमें चंद चीज़ें बड़ी interesting बताई और जब मैंने वह रिसर्च पड़ी तो महरान हो जो मैंने का मेरे दीन ने 14 साल पहली चीज़ें बता दी हम समझे ही नहीं जो emotional intelligence होगा उसमें सबर होगा इसको उन्होंने वर्ड दिया delayed gratification आप सबर करते हैं वेड करते हैं अजान हो फिर मैं इफ्तार करूं पहले नहीं करते हैं सबर है मुश्किलात में यकीन के साथ सबर करते हैं कि मुश्किल जो है वो टल जाएगी एक higher reality में बिलीव करते हैं ला की जात पर दूसरा तशक्र के साथ जिन्दगी गुजारता है इनसान ग्रैडिट्यूट के साथ हर चीज़ का शुकर अदा करता है ये emotional intelligent लोगों की खुबियों में से हैं और एक खुबी है कि वो empathy होती है इनके अंदर दूसरों के लिए हमदर्दी होती है अपना हो ये गैर हो इनसान नहीं है डीच से हैं अमल से हैं जहन के अंदर सोच कि अ पड़ रहे हैं उससे आप इंसान तो आज के सवाल चार आज मैं खाल मैं साथ सवाल मैं वाँ कमार हो जब बहुत सवाल हो की लाइन लगी अच्छा चंद एक तो शुक्रिया आपका आने हावा बहुत अच्छी कॉफी आपके लिए गर्मा गरम बनाईए अब जब तक सर्दिया है कॉफी या फिर कश्मीरी चाय होगी अगली दफ़ा कश्मीरी चाय रखेंगे हमारे चोड़ी चोड़ी बच्चे आते आज इन में से बहुत सारे बच्चे दो ही आए तुम तो बच्चे तो नहीं है तुम तो बड़े मिश्योड हो तो माशालला पर फिर भी हम बच्चा कंसिडर करेंगे तमाम बच्चों के लिए हम लिए हम लिए हर थरस्डे ही आते बड़े शॉक से लेक्चर सुनते और आप सोचे इस एज में लेक्चर सुनते किसे एज का बच्चा बैठता इस तरह एक गंटे की में फिल्म है कभी देखा है आपने सिवाए काटून फिल्मे हो तब बैठता है वैसे नहीं बैठता वगर देखो कितनी शांती से बैठते तो इनके लिए हर दफा यह तो मेरा आशी है यह मेरा फ्यूचर का स्टूड़ेंट है तरह सुबास है इनके लिए हमारे हर दफा कोई नहीं कोई बिस्किट्स वगर ठीक है तेंक यूफर कमिंग आप शबका बहुत शुक्रिया सेटर्ड़े हम SLS कर रहे है सिल्वा का प्रोग्राम कराची में इस सेटर्ड़े को तो नेक्स सेटर्ड़े संड़े जो है वो SIS होगा इन्ट्यूटिव सिस्टम से लगाँ दूआ में याद रखेगा मौसम तब्दील हो रहा है हिफाज़ती तदावीर बहुत ज्यादा पॉलूशन में मज जाईए कोशिश करें कि रात को नमक के घरारे कर लिया करें और अपने आपको ठंड और सथ दिन में गर्मी होती रात को ठंड उती है थोरस अपने आपको बचाईएगा वाटर इंटेक बहुत बड़ा दे पानी की मिगदार बहुत हो पीने की जितना ज्यादा हो सके ठीक है आब आद रहे शाद रहे परवदिगार आपको जिन्देगी में बेताशा खुशिया दे तौफिक देकर खुशिया दूसरों में बाट है पाकिस्नान पाइन देगा है